थोड़ा सा भाई साहब, भाई साहब।
जी को जमीन पर रखा गया है स्ट्रक्चर। ये बर्दाश्त से बाहर का चीज हो रहा है कि ये सरकार ऐसी दोगला नीति क्यों कर रही है, ये सरकार ऐसी दोगला नीति क्यों कर रही है।
सिंह की क्या कुछ हुआ है और क्यों अचानक लाया गया?
आप लोग देख रहे थे कि माननीय विधायक जी को स्ट्रक्चर पर लाया गया, जबकि माननीय विधायक जी ने हर समय कानून का पालन किया है और हर डेट पर उपलब्ध हुए हैं माननीय विधायक जी। मगर आज सरकार के द्वारा जबरदस्ती, प्रशासन के द्वारा 3-3 ASP, 6 inspector, कम से कम 5100 फोर्स था, आज तक इतना नहीं आता था। माननीय विधायक जी को स्ट्रक्चर पर जबरदस्ती, माननीय विधायक जी को एम्स के सारे डॉक्टर ने बोला है कि ये हिल भी नहीं सकते, एक महीना कंप्लीट बेड रेस्ट है। मगर सरकार जानबूझ कर ये नीतीश सरकार जैसे परमेश्वर मुखिया और राजो सिंह को मरवाया है, उसे अब एक अनंत बाबू को भी मारने का प्रयास कर रहा है। चुनाव से पहले भी उसने प्रयास किया था मारने का, मगर आज अगर विधायक जी चुनाव जीत गए तो अब इन लोगों को कुछ नहीं बुझा रहा है। तो माननीय विधायक जी को जमीन पर रखा गया है स्ट्रक्चर। ये बर्दाश्त से बाहर का चीज हो रहा है कि ये सरकार ऐसी दोगला नीति क्यों कर रही है। मैं नीतीश कुमार जी को चेतावनी दे देना चाहता हूं और उनके सांसदों को कि ये नीति आप खत्म कीजिए। अगर किसी को आप चाहते हैं कि ऐसे करके हम अपने पैरों में गिराने के लिए, तो ये ब्रह्मर्षि है जिसका नाम है anant singh, समझ गए। ये न किसी के पैर पर गिरा है और ये न गिरेंगे। हम लोग आज तक कोर्ट का सम्मान करते रहे हैं, मगर ये सरकार जबरदस्ती यहाँ ला करके और विधायक जी को जो है कि परेशान करने का काम किया है। डॉक्टर ने उनको हिलने डुलने से मना किया कि कुछ भी इनको हो सकता है, मगर माननीय विधायक जी के लिए ये लोग कितना परेशानी के हैं, जमीन पर लेटा है। आप लोग मीडिया बंधु को भी सटने नहीं दिया जा रहा था। मेरे साथ धक्का मुक्की की गई, मेरे साथ धक्का मुक्की की गई, जबकि मैं माननीय विधायक जी के पास जा सकता था, मुझको साथ में जाना था मुझे, मगर रोक दिया गया, फिर बाद में बुलाया गया। मैं ये चैलेंज करता हूँ कि ये बहुत बड़ा आंदोलन के रूप में होगा। नीतीश जी और ललन सिंह चंगूराम होश में आ जाइए, ऐसे काम नहीं होगा। मेरे विधायक जी को अगर कुछ हो गया तो पूरा बिहार का जनता, पूरा समाज एकमुश्त होकर के आपको जवाब देने का काम करेगा।
कौन कौन बीमारी से ग्रसित हैं?
वो तो बहुत है, साहब को शुगर है, साहब को जो है सो कि कैस्ट्रॉल है, साहब को पूरा नस में जो है सो सर्वाइकल प्रॉब्लम है, बहुत तरह की प्रॉब्लम है, जो कि डॉक्टर सीधे एकदम इनको कहा है बेड रेस्ट कंप्लीट, हिलना डोलना मना है। वो तो विधायक जी को जबरदस्ती उतारने का प्रयास कर रहा था कि चलिए आप अथी पर ले चलेंगे, मगर हमने मना किया। हमने कहा कि नहीं, स्ट्रक्चर पर आप ले चलिए, और ज़मीन पर माननीय विधायक जी को स्ट्रक्चर पर रख दिया गया। ऐसे ही विधायक जी बेहोश थे। ये क्या है रे भाई, ये क्या है? ये कानून है, ये सुशासन है।
ऐसा सुशासन अगर रहेगा तो जान चल जाएगा हम लोग को, मगर हम लोग ये बर्दाश्त नहीं करेंगे। बता देना चाहते हैं आप लोग के मीडिया बंधु, आपके माध्यम से सरकार को चेतावनी देना चाहते हैं कि हमारे विधायक जी को अगर फिर ऐसा किया गया तो बहुत आंदोलन का रूप होगा।
आँख उख बंद था उनका बहुत।
बेहोश थे माननीय विधायक जी, कुछ बोल नहीं पा रहे थे। माननीय विधायक जी कुछ बोले नहीं, जज साहब ही देखे, सब कोई लोग देखा, पूरा वकील, पूरा, आप लोग नहीं देखे? आप लोग
क्या आज बयान दर्ज होना था क्या अनंत सिंह? क्यों लाया गया?
अब क्या लाया गया था ऐसे ही पेशी के लिए, बयान दर्ज होना था, क्या था वो तो हम जानते नहीं हैं, मगर ये जबरदस्ती किया गया। सरकारी माने अब स्पेशल स्पेशल अफसर को भेजा गया, स्पेशल आज तक तो कोई नहीं स्पेशल आता था जी। आज तक तो 8 गो 10 गो फोर्स आता था, आज तो 3 गो ASP, DSP, 7 गो 8 गो इंस्पेक्टर, फोर्स इतना भरा हुआ था। का है, क्यों? मैं पूछना चाहता हूँ क्यों, इसका जवाब मुझे चाहिए।
ठीक है,
ठीक है।
ठीक ठीक ठीक।
एगो चलते हुए शॉट बना लीजिए, रुक जाइए।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।